जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथी त्रिशला के साथ। मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। लेकिन उससे पहले चूँकि आपकी सारथी हूँ इसलिए आपके जीवन की छोटी छोटी बातों को लेकर आपसे चर्चा करने चली आती हूँ। एक लड़की जब थोड़ी समझदार होती है, थोड़ी बड़ी होती है, तो उसे कहना चालू करा जाता है, शिवजी का पूजन करो, महादेव भोले भंडारी को मनाओ, तो तुम्हें भी भोला भाला प्यारा सा वर प्राप्त होगा। 16 सोमवार कराए जाते हैं। लड़कियां स्वयं भी जो ये जान जाती हैं कि भाई शिवजी का व्रत करने से या 16 सोमवार करने से अच्छे वर की प्राप्ति होती है, वो स्वयं भी ये कार्य करने लगती हैं। एक लड़की अपने जीवन में अपने वर की प्राप्ति के लिए अगर भोलेनाथ की पूजा करती है तो इससे विशेष लाभ होता है। तो चलो आज भोलेनाथ की ही पूजा करते हैं, लेकिन सारथी के उपायों के साथ, और इसमें तड़का मार देते हैं कि साथ में गुरु बृहस्पति को भी मजबूत कर लेते हैं। क्यों करेंगे हम गुरु बृहस्पति को मजबूत, इस पे पहले चर्चा करते हैं। एक लड़की के जीवन के अंदर बृहस्पति का बहुत ज़बरदस्त रोल होता है। मुझे औरों का नहीं पता, लेकिन एक औरत होने के नाते, एक स्त्री होने के नाते मुझे ये पता है कि एक बच्ची जब अपने होशो हवास में आती है, उसे ये ज्ञात हो जाता है, उसे ये पता चल जाता है कि एक ना एक दिन मुझे इस घर से उठकर किसी दूसरे घर में जाना है। कोई एक घोड़े पे बैठ के राजकुमार आएगा और मुझे अपने साथ ब्याह कर ले जाएगा। एक इंसान मेरी पूरी दुनिया बन जाएगा। मेरे पिता के बाद वही मेरा पालन पोषण करेगा, मेरे भाइयों के बाद वही मेरी रक्षा करेगा। उस लड़की के दिमाग में एक इमेज बनना अपने आप क्रिएट हो जाता है। अपने आप वो सोचने लगती है कि उसे कैसा वर चाहिए, जो उसे सुने, जो उसकी बातों पर अमल करे, जो उसकी छोटी छोटी बातों पर तवज्जो दे, जो उसकी छोटी छोटी खुशियों को पूरा करने के लिए अपना प्रयास लगाए। वो उसके पसंद का खाना खाए, वो उसके पसंद के रंग पहने, वो उसके साथ घूमने जाए, उसके साथ सुबह अच्छी हो, उसके साथ रातें और ज़्यादा अच्छी हो। वो एक दूसरे को समझ जाए, वो एक दूसरे में अपनी पूरी दुनिया बना ले।
लड़कों का पता नहीं भाई, लेकिन लड़कियों की थॉट बस इतनी होती है। वो प्यार से शुरू होती हैं और प्यार पे ही ख़त्म हो जाती हैं। उन्हें कभी ये नहीं लगता कि मुझे बहुत बॉडी बिल्डर टाइप का लड़का चाहिए, मुझे ऐसा लड़का चाहिए जो बहुत ही हैंडसम हो, बहुत ही ज़्यादा गुड लुकिंग हो, बहुत ही ज़्यादा जो सेक्सी हो। नहीं, वो सिर्फ ये चाहती हैं कि उन्हें ऐसा लड़का मिले जो प्रभावी हो, जो उसका सच्चा जीवन साथी हो, जो उसके हर कदम से कदम मिलाकर चल पाए, जो उसकी छोटी से छोटी खुशियों को पूरा करने के लिए अपना सब कुछ समर्पित कर दे। आपको पता है, लड़कियां जब टीनेज में आती हैं ना, या टीनेज से थोड़ा सा आगे बढ़ती हैं, तब उन्हें लव स्टोरीज पढ़ना बहुत पसंद आता है। तब उन्हें कैसी मूवीज़ पसंद आती है आपको पता है? वीर ज़ारा जैसी। उन्हें मूवीज़ पसंद आती है मोहब्बतें जैसी। उन्हें मूवीज़ पसंद आती हैं ऐसी जिनके अंदर रोमांस होता है, प्यार होता है, छोटी छोटी चीज़ों पे जिसमें दिखाया जाता है कि हीरो हीरोइन एक दूसरे की केयर कर रहे हैं। अगर आज के युग की बात करूं तो रील पर भी वो ऐसी चीज़ें देखना पसंद करती हैं जहां पे लड़के छोटी छोटी चीज़ों में लड़कियों की केयर करते हुए वीडियोस बना रहे हैं। गाने भी बहुत सेंटिमेंटल टाइप पसंद आते हैं। उसकी शर्ट अच्छी लग जाती है भाई, <laughs> उसकी बाइक से ही प्यार हो जाता है। तो लड़कियों के लिए प्यार, लड़कियों के लिए रिश्ता बस इतना ही होता है। कुंडली में बैठा बृहस्पति आपको कैसा वर देगा ये तय कर रहा होता है, जबकि आपकी कुंडली में बैठा चंद्रमा आपको इस तरह के विचारों में घुमा रहा होता है। गुरु की पोजीशन अच्छी है तो आपकी कुंडली में ऐसा लड़का मिलेगा जिसका बहुत नाम, यश, मान, सम्मान होगा। कुंडली में बृहस्पति अगर आपका पंचम में, सप्तम में या नवम में बैठा है तो आपके पति का स्वभाव बहुत ही ज़्यादा विनम्र होगा। अगर बृहस्पति आपकी कुंडली के अंदर उचके होकर बैठ गए हैं तो आपके पति का जग के अंदर बहुत ही वर्चस्व होगा, प्रतिष्ठा होगी, लोग उनके आगे सम्मान से सर झुकाएंगे। और ऐसा व्यक्ति आपको सम्मान अपने आप देने का काम करेगा। लेकिन अगर किसी की कुंडली में बृहस्पति डाउन बैठा है तो आपके थॉट्स के विपरीत आपको व्यक्ति मिलेगा। अगर आपने शादी से पहले सोचा हो मेरा पति ऐसा होगा, तो आपको बिल्कुल ऑपोजिट वर मिल जाएगा। अब बृहस्पति को भाई हम बदल तो सकते नहीं, ब्रह्मा जी का लिखा हुआ है, उसे बदलना मेरे जैसे इंसान के तो बस में नहीं है, मैं तो बहुत छोटी सी इंसान हूँ। परंतु हम प्रयास करके उसे मजबूत बना सकते हैं। हम प्रयास करके अपने बृहस्पति को इस तरह का बना सकते हैं कि हमारे पति के अंदर वो गुण विद्यमान हो जाए, हमें हमारा मनचाहा वर मिल जाए। तो चलो भाई आज इसी टॉपिक पर बात करते हैं और आज आपके मनपसंद वर को आपको प्राप्त कराने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं। क्या करना है आपको? आपको सोमवार के दिन शिवजी के मंदिर में 5 बेसन के लड्डू चढ़ाने हैं, लेकिन उन 5 बेसन के लड्डू के ऊपर आप एक एक गुलाब की पत्तियां ज़रूर रख देंगे। साथ में आपको केसर युक्त दूध चढ़ाना है। ध्यान रखें, आप ये कार्य 11 सोमवार करेंगे। आप व्रत रखते हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं रखते हैं तो भी चलेगा। अगर आपने ये काम नियमित रूप से कर दिया तो मान के चलिए आपने जैसा वर चाहा है, जिसको वर चाहा है, वो आपको ज़रूर मिलेगा। मन वांछित वर की प्राप्ति के लिए बहुत सरल सा उपाय है, करके देखिएगा। एक हल्दी की माला ले लीजिए, एक कटोरी लीजिए जिसके अंदर हल्दी रखिए, उस माला को उस हल्दी की कटोरी में रख दीजिए। पीले कपड़े से बांधकर सोमवार के दिन माँ पार्वती जी के चरणों में अर्पित कराइए और अपने मन की इच्छा, अपने मन का वर, कैसा वर चाहिए, कौन वर चाहिए, वहाँ पर उनके सामने बोल आइए। 7 सोमवार ये कार्य कर लीजिए, आपको मनवांछित वर की प्राप्ति हो जाएगी। कात्यायनी मंत्र का अगर आप निरंतर रूप से जाप करते हैं तो ऐसा करने से भी आपका विवाह शीघ्र होता है और आपको अपना मनचाहा वर प्राप्त होता है। बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, बताने चली आई हूँ। कोई त्रुटि रह गई हो तो क्षमा करिएगा, थोड़ी तबीयत खराब है इस वजह से बहुत ज़्यादा बोल नहीं पा रही हूँ, पर जितना भी प्रयास कर पा रही हूँ आपके समक्ष लेकर आ रही हूँ।
फिर कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर बहुत जल्द आऊंगी। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। अपने इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप मुझसे अपॉइंटमेंट लेकर अगर बात करना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं या मैसेजेस कर सकते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊँगी, इंतज़ार करेंगे ना मेरा?